देवरिया से स्वास्थ्य विभाग को शर्मसार करने वाली तस्वीर आई सामने। रिश्वत नहीं दी तो चार साल के मासूम से खिंचवाया स्ट्रेचर। अस्पताल कर्मचारी स्ट्रेचर खींचने के लिए करते हैं पैसों की मांग। वीडियो वायरल होने के बाद जिला प्रशासन में मचा हड़कंप। देश में स्वास्थ्य सुविधा को बेहतर बनाने के लिए सरकार तमाम योजनाएँ लागू कर रही है, लेकिन जिला स्तर पर इसका कोई असर देखने को नहीं मिलता। ताज़ा मामला देवरिया ज़िले के एक अस्पताल का है, जहाँ सोशल मीडिया पर वायरल हुई वीडियो से रिश्वतखोरी का खुलासा हुआ। वीडियो में चार साल का एक मासूम स्ट्रेचर को धक्का देकर मरीज़ को ले जाते हुए नज़र आ रहा है। जानकारी के अनुसार स्ट्रेचर पर मासूम के नाना लेटे हुए हैं। पूरे स्वास्थ्य महकमे को शर्मसार करने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो जिला अस्पताल परिसर का बताया जा रहा है। वीडियो में चार साल का बच्चा स्ट्रेचर को खींचते दिखाई दे रहा है। जानकारी के अनुसार बच्चे के नाना के पैर में चोट लगने के कारण अस्पताल में पट्टी करने के लिए गए थे।
गरीबी की वजह से बच्चे ढकेल रहा था। कोई है नहीं हमारे साथ। हमारा बच्चा हम हैं, हमारे पिताजी के मार करके बेरहमी से घायल कर दिया लोग तो हम लोग झेल कर ले जा रहे थे।
क्यों ले जा रहे थे?
पट्टी बदलवाने के लिए ले जा रहे थे।
हाँ।
तीसरे एक दिन का अंतर दे करके हम पट्टी बदलवाने के लिए जा रहे थे। और स्ट्रेचर दे लेने जा रहे थे तो आधार कार्ड जमा कर करके हम लोग पिताजी को ले कर के जाते हैं स्ट्रेचर लेकर।
तो पैसे वाली क्या बात है?
लेकिन अस्पताल में किसी भी कर्मचारी ने स्ट्रेचर को बिना पैसे लिए हाथ लगाने से इनकार कर दिया। पीड़ित पक्ष ने अस्पताल प्रशासन पर आरोप लगाया कि स्ट्रेचर खींचने के लिए 20 से 30 रुपए तक रिश्वत मांगी जाती है, लेकिन रिश्वत के पैसे न होने के चलते हमें खुद स्ट्रेचर खींच के ले जाना पड़ रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही इस वीडियो के बाद स्वास्थ्य विभाग का कोई भी अधिकारी कुछ भी बोलने से बच रहे।
ऐसे गरीबी की वजह से जो पैसे मांग रहे थे, दाई लोग तीस रुपया मांगेंगे तो ले जाएँगे तो हम इसीलिए कह रहे थे कि हम लोग पैसा नहीं देंगे, हम अपने हाथ से हमारा बच्चा हम खींच करके ले जाते थे पट्टी बदलवाने के लिए।
किस किस चीज़ का पैसा मांग?
स्ट्रेचर की मांग रहे थे, ढकेलने के लिए मांग रहे थे, तो इसीलिए गरीब की हालत से हम अपना सोन करते हैं काम।
पीड़ित की बेटी बिंदु ने बताया कि गाँव में कुछ लोगों से विवाद हो गया था। विवाद के चलते गाँव के ही कुछ लोगों ने उनके पिता की जमकर पिटाई कर दी, जिसके कारण उनके पैर की हड्डी टूट गई। पुलिस ने भी कोई कार्रवाई नहीं की।
क्यों मारा गया उनको?
और उसी तरह मार दिया सब, कोई चढ़ाया होगा तभी तो मारे हो गए तो हमको क्या पता है।
अच्छा फिर पुलिस ने इसमें क्या कार्रवाई की?
पुलिस लोग ना कुछ नहीं कर रहे थे, दरखास्त दिए हैं, तहसील से दवा दरखास्त दिए हैं, और फिर भी लिख करके दरखास्त दिए हैं, थाने पर कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
हम्म।
पैसा पूजा जाता है, थाना चौकी पूजा गया, थाने चौकी पर लेकर गए तो कह रहे थे ले जाओ ले जाओ भागो यहाँ से, दवाई कराओ। तो दवाई ले कराने के लिए यहाँ पर आए थे, भर्ती थे, वहाँ पर दरखास्त दिए, कुछ सुनवाई नहीं दे रहा है, न कोई पकड़ने जा रहा है न कुछ। हम लोग गरीब आदमी का कोई नहीं सुनेगा।
गौरतलब है कि गांव में विवाद हो जाने के कारण बुजुर्ग छेदी यादव की पिटाई कर दी गई, जिसमें उनके पैर की हड्डी टूट गई थी। इसी का इलाज कराने के लिए उन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। Bureau report, Punjab Kesari TV.